भारतीय badminton स्टार lakshya sen का Paris Olympics में दमदार प्रदर्शन जारी है। लक्ष्य ने कल क्वार्टर फाइनल मुकाबले में चीनी ताइपे के खिलाड़ी Chou Tien Chen को 19-21, 21-15, 21-12 से शिकस्त दी। lakshya sen ओलंपिक के सेमीफाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय पुरुष badminton खिलाड़ी हैं। एक नज़र भी डाल लेते हैं lakshya sen की उपलब्धियों पर। कल खेले गए अगर हम मुकाबले की बात करें तो ओलंपिक के सेमीफाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय पुरुष badminton खिलाड़ी बने हैं lakshya sen और इस जीत को दर्ज करने के साथ ही कई उपलब्धियां उन्होंने हासिल की हैं। तो ओलंपिक के सेमीफाइनल में पहुंचने वाले पहले भारतीय पुरुष badminton खिलाड़ी बन गए हैं lakshya sen. इतिहास रचा है। ओलंपिक पदक से अब सिर्फ एक जीत की दूरी पर हैं lakshya sen, यानी कि एक और जीत उन्हें हासिल करनी है। क्वार्टर फाइनल में चीनी ताइपे के Chou Tien Chen को lakshya sen ने कल शिकस्त दी थी। lakshya sen ने ये मैच 19-21, 21-15, 21-12 से अपने नाम किया था और जिन्हें हराया था lakshya sen ने, वे टोक्यो ओलंपिक के कांस्य पदक विजेता हैं, यानी कि एक दिग्गज खिलाड़ी को मात दी थी lakshya sen ने। और कल के मुकाबले की बात करें तो पहला गेम हारने के बाद शानदार वापसी की थी lakshya sen ने। सिर्फ 22 साल के हैं lakshya sen और पहली बार वे ओलंपिक खेलों में हिस्सा ले रहे हैं, यानी कि पहले ही ओलंपिक खेल में शानदार प्रदर्शन lakshya sen का। उनके प्रतिद्वंदी की बात करें तो ये करियर में सिर्फ उनकी दूसरी जीत थी Chou Tien Chen पर। दूसरी बार उन्होंने हराया अपने प्रतिद्वंदी को। इससे पहले उन्होंने पिछले साल ऑल इंग्लैंड ओपन में Chou Tien Chen को मात दी थी। दोनों खिलाड़ियों की रैंकिंग्स की अगर हम बात करें तो lakshya sen की जो रैंकिंग है वो 22 है, वहीं चेन की विश्व रैंकिंग 11 है, यानी कि अपने से ऊपर की रैंकिंग के खिलाड़ी को उन्होंने हराया। इससे पहले उन्होंने नंबर 4 खिलाड़ी जोनाथन क्रिस्टी को भी हराया था।